Hello friends, welcome back to STUDYKAR. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करेंगे 31 दिसंबर 2021 से related most important current affairs. तो लेक्चर को आप ध्यान से सुनिएगा, अंत में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। दोस्तों लेक्चर के नोट्स बनाइएगा और नोट्स का रिवीजन जरूर करिएगा। पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारतीय मूल की नारंद्रन जोडी कोलाप्पन को किस देश की सर्वोच्च न्यायिक पीठ संवैधानिक न्यायालय में नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा इसका साउथ अफ्रीका। यानी दोस्तों जो नारंद्रन जोडी कोलप्पन है वो साउथ अफ्रीका की सर्वोच्च न्यायिक पीठ संवैधानिक न्यायालय में नियुक्त किए गए हैं। दोस्तों उन्हें लंबे साक्षात्कार की प्रक्रिया के बाद इस पद पर नियुक्त किया गया है। उनके साथ राम माका स्टीवन मथोपो को भी नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों जो वहां की संवैधानिक न्यायालय है साउथ अफ्रीका की, वह एक सर्वोच्च न्यायिक पीठ है, तो उसमें किसी भारतीय मूल का जाना एक बहुत ही विशिष्ट बात होती है। इसलिए ये आपको याद रखना है कि जो नारंद्रन जोडी कोलप्पन है उन्हें साउथ अफ्रीका की संवैधानिक न्यायालय में नियुक्त किया गया है। दोस्तों उनका जो कार्यकाल है वो शुरू होगा 1 जनवरी 2022 से। अब बात आई है साउथ अफ्रीका की, तो साउथ अफ्रीका के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। साउथ अफ्रीका की अगर हम बात करें तो उसकी कैपिटल है प्रीटोरिया। इसके अलावा दोस्तों उसकी दो और कैपिटल हैं, केप टाउन और ब्लू फॉन्टेन। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से जो तीन कैपिटल हैं साउथ अफ्रीका की वो कौन-कौन से हैं? प्रीटोरिया, केप टाउन और ब्लू फॉन्टेन। अगर हम यहाँ के प्रेसिडेंट की बात करें दोस्तों तो वो कौन है? सिरिल रामाफोसा। और यहाँ की जो करेंसी है वो क्या है? South African rand. तो इस प्रकार से साउथ अफ्रीका के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस किए हैं, आप इनको भी नोट डाउन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस राज्य में विवादित कानून आफ्सा को अगले छह माह के लिए बढ़ा दिया है? यानी जून 2022 तक के लिए आफ्सा कानून को बढ़ा दिया है, किस राज्य में? आंसर होगा इसका नागालैंड। दोस्तों arm forces special power act, इसको जान लेते हैं, जिसको हम, अ, शॉर्ट में आफ्सा के नाम से भी जानते हैं। ये किस राज्य में बढ़ा दिया गया है? नागालैंड में बढ़ा दिया गया है। ये कानून क्या है इसको हम समझ लेते हैं। तो दोस्तों यह एक ऐसा अधिनियम है जो सशस्त्र बलों को बिना वारंट के गिरफ्तार करने की शक्ति देता है। यानी जो सेना है, सेना को बिना किसी वारंट के किसी को भी गिरफ्तार करने की शक्ति देता है ये कानून। और दोस्तों जब बहुत ही विशेष परिस्थिति होती है तो ऐसी स्थिति में गोली चलाने का भी अधिकार देता है ये कानून। एक बार जब किसी क्षेत्र में यह कानून लागू हो जाता है तो अगले छह महीने तक वह इसी स्थिति में बना रहता है। यानी दोस्तों अगर किसी भी क्षेत्र में arm forces special power act लगाया जाता है तो वह छह महीने के लिए ही लगाया जाता है। तो इस प्रकार से नागालैंड में बढ़ा दिया गया है, कितने दिन के लिए? छह माह के लिए। दोस्तों, वर्तमान में यह अधिनियम नागालैंड, असम, मणिपुर, जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में लागू है। इसके अलावा असम के तीन जिलों और चार पुलिस स्टेशन में यह अधिनियम लागू होता है। इस अधिनियम को पारित कब किया गया था तो ध्यान से सुनिएगा, यानी arm forces special power act को कब लागू किया गया था भारतीय संसद के द्वारा? 11 सितंबर उन्नीस को। चलिए फ्रेंड्स, बात आई है नागालैंड की। तो नागालैंड के बारे में सामान्य जानकारी डिस्कस करते हैं। नागालैंड की जो कैपिटल है वो क्या है? कोहिमा है। और इसका जो स्थापना दिवस है वो एक दिसंबर को मनाया जाता है और एक दिसंबर उन्नीस को इसकी स्थापना हुई थी। अगर हम बात करें नागालैंड की तो उसका जो उच्च न्यायालय है यानी हाई कोर्ट है वो गुवाहाटी में है और वर्तमान में इसके मुख्यमंत्री हैं नेफ्यू रियो और वर्तमान राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। लेकिन याद रखिएगा कि जो जगदीश मुखी हैं इन्हें एडिशनल चार्ज दिया गया है। जगदीश मुखी असम के राज्यपाल हैं, लेकिन उन्हें एडिशनल चार्ज कहाँ का दिया गया है? नागालैंड का। नागालैंड की अगर हम बात करें सीमा की, यानी कि कौन कौन से राज्य से लगते हैं, तो इसकी सीमा अरुणाचल प्रदेश से लगती है, मणिपुर से, म्यांमार से और पश्चिम में लगती है इसकी सीमा असम से। तो नागालैंड की किस देश के साथ सीमा साझा होती है? तो उस देश का नाम है म्यांमार। दोस्तों, नागालैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? आंसर होगा इसका अंग्रेजी। नागालैंड की कुछ नदियों को भी डिस्कस कर लेते हैं। नागालैंड में कौन कौन सी नदियाँ बहती हैं? तो बराक, दोयांग, दिरक और धनसिरी, ये सभी नदियाँ बहती हैं कहाँ पर? नागालैंड में। तो दोस्तों, ये थी नागालैंड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी, तो इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बॉलीवुड के किस प्रसिद्ध फ़िल्म निर्माता का निधन हो गया है? नाम है विजय गलानी। दोस्तों, हाल ही में बॉलीवुड के जाने माने प्रोड्यूसर विजय गलानी का निधन हो गया है। पचास साल की उम्र में इनका निधन हुआ है और निधन हुआ है दोस्तों लंदन में। दोस्तों, ये काफी समय से कैंसर से पीड़ित थे और इनका हाल ही में लंदन में निधन हो गया है। दोस्तों, जो प्रोड्यूसर विजय गलानी है, उन्होंने सलमान खान, अक्षय कुमार सहित कई बॉलीवुड स्टार के साथ काम किया है। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, ध्यान से सुनना है आपको। किस बॉलीवुड अभिनेत्री को people for ethical treatment of animals, जिसे हम पेटा के नाम से जानते हैं, इंडिया की 2021 की पर्सन ऑफ द ईयर किसे नॉमिनेट किया है? आंसर है इसका आलिया भट्ट को, यानी पेटा इंडिया के द्वारा 2021 का पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे दिया गया है? आलिया भट्ट को दिया गया है। तो दोस्तों, आलिया भट्ट को यह अवार्ड उनके एनिमल्स के प्रति प्रेम के लिए दिया गया है, यानी पशु प्रेम के लिए उन्हें यह अवार्ड दिया गया है। चलिए दोस्तों, अब हम पेटा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं कि पेटा है क्या। तो इसका फुल फॉर्म होता है people for a ethical treatment of animals.
जो ये अमेरिका का एक संगठन है, लेकिन इंडिया में भी इसकी शाखा है, तो इसे पेटा इंडिया के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, ये जो संगठन है ये एनिमलों के अधिकार यानी पशु अधिकार के लिए काम करने वाला संगठन है। इसका मुख्यालय है अमेरिका के वर्जीनिया के नॉरफोल्क में। और दोस्तों, विश्व भर में इसके लगभग 20 लाख सदस्य हैं। और पेटा इंडिया के पर्सन ऑफ द ईयर के अवार्ड से सम्मानित कुछ प्रमुख नामों को भी डिस्कस कर लेते हैं जिन्हें यह अवार्ड इससे पहले दिया गया है। तो शशि थरूर और के एस पनीकर राधाकृष्णन, विराट कोहली, कपिल शर्मा, जॉन अब्राहम, अनुष्का शर्मा, इन सभी को दिया जा चुका है पेटा इंडिया के द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड। किसे किसे? शशि थरूर, के एस पनीकर राधाकृष्णन, विराट कोहली, कपिल शर्मा, जॉन अब्राहम और अनुष्का शर्मा। दोस्तों, अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो Telegram Channel को ज्वाइन करिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा आप Studykar को लाइक करिएगा और फॉलो कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों, आप बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहेंगी। चलिए अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हाल ही के समय में बहुत चर्चा में रहा है ये विषय, तो ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, उत्तर प्रदेश को हम इस राज्य के रूप में भी जानते हैं कि वहां पर नामों का बदलाव होता है, यानी कि हर एक दो माह में वहां पर नाम बदलते रहते हैं। तो इसी क्रम में उत्तर प्रदेश में एक और नाम बदला गया है। अब नाम बदला गया है झांसी रेलवे स्टेशन का। तो दोस्तों, क्वेश्चन क्या है, ध्यान से सुनिएगा। उत्तर प्रदेश ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके क्या रखने की घोषणा की है? आंसर होगा इसका वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। तो इस प्रकार से झांसी रेलवे स्टेशन का अब नया नाम क्या होगा? वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। दोस्तों, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट यानी योगी गवर्नमेंट ने हाल ही में एक और नाम बदलने का फैसला लिया है और ये नाम है अब झांसी रेलवे स्टेशन का। तो झांसी रेलवे स्टेशन का अब नया नाम क्या होगा? वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। चूंकि वीरांगना लक्ष्मीबाई का संबंध भी झांसी से रहा है, तो इस आधार पर यह नाम बहुत ही सटीक है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार के नाम परिवर्तित करने के प्रस्ताव को केंद्र सरकार ने हाल ही में मंजूरी दी है और इसके बाद उत्तर प्रदेश ने ये आदेश दिया है कि जो झांसी रेलवे स्टेशन है उसका नाम बदल दिया जाए। दोस्तों, सरकार की तरफ से ये तर्क दिया जा रहा है कि स्टेशन का नाम बदलने से भी क्षेत्र में पर्यटन की संभावनाएं बढ़ सकती हैं। आने वाले समय में इसका भी पता चलेगा कि नाम बदलने से कितना पर्यटन बढ़ा है। इसके अलावा दोस्तों, सरकार का ये भी तर्क है कि बुंदेलखंड इलाके में इसका लाभ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, ये तो आने वाला समय बताएगा कि झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलने से कितना पर्यटन बढ़ा है और बुंदेलखंड क्षेत्र को इसका क्या लाभ मिलेगा। चलिए बात करते हैं 2021 में कुछ प्रमुख नाम बदले गए हैं, तो उनके हम डिस्कस कर लेते हैं नाम कि कौन से नाम बदले गए हैं। तो दोस्तों, पहला है हिसार हवाई अड्डा। तो दोस्तों, हिसार हवाई अड्डा जो है ये है हरियाणा में, तो इसका नाम बदला गया है महाराजा अग्रसेन अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया है।
दोस्तों, उत्तर प्रदेश में हुआ था काकोरी कांड या काकोरी ट्रेन डकैती भी बोलते हैं इसे। तो इसका नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? काकोरी ट्रेन एक्शन। यानी अब काकोरी कांड नहीं बोला जाएगा उसे, अब बोला जाएगा काकोरी ट्रेन एक्शन। दोस्तों, सबसे बड़ा बदलाव हुआ था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में, और इसकी घोषणा तो स्वयं प्रधानमंत्री जी ने ही की थी अपने ट्विटर अकाउंट से। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम क्या रख दिया गया था? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। फिर है इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन, तो इसका नाम भी बदला गया और इसको किया गया Indian broadcasting and digital foundation. अगला नाम था मुंडवाडीह रेलवे स्टेशन, ये भी कहाँ है? उत्तर प्रदेश में ही है। तो इसका नाम कर दिया गया था क्या? बनारस रेलवे स्टेशन। क्या कर दिया गया था दोस्तों? बनारस रेलवे स्टेशन। यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पर? बनारस रेलवे स्टेशन। फिर है गो एयर एयरलाइंस, तो इसका नाम बदला गया, इसे गो फर्स्ट किया गया। और मोटेरा स्टेडियम, तो मोटेरा स्टेडियम जो कि गुजरात में है, तो दोस्तों मोटेरा स्टेडियम का नाम बदल करके कर दिया गया नरेंद्र मोदी स्टेडियम। तो ये हैं हाल ही में बदले गए कुछ नाम या 2021 में बदले गए नाम, तो इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, आपके आने वाले एग्जाम में जरूर पूछे जा सकते हैं। तो Studykar को फॉलो कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहेगी। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न डिस्कस करने से पहले अब हम Studykar नॉलेज को भी डिस्कस कर लेते हैं, यानी हम जीके से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, कौन सी प्रमुख नदी एक पूर्व की ओर बहने वाली नदी नहीं है? तो दोस्तों उस नदी का नाम है नर्मदा। नर्मदा नदी जो है ये पश्चिम की ओर बहती है, पूर्व से पश्चिम की ओर। इसी प्रकार से मध्य प्रदेश की एक दूसरी नदी है जिसका नाम है ताप्ती। तो दोस्तों ये भी पूर्व से, पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है और नर्मदा भी पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। अगला प्रश्न है, ऑपरेशन फ्लड किससे रिलेटेड है या किससे संबंधित है? आंसर होगा भारत में डेयरी उद्योग से। अगला प्रश्न है, मुगल साम्राज्य पर जहांगीर का शासन किस काल में था? यानी मुगल साम्राज्य में जहांगीर का शासन कब से कब तक रहा है? तो 1605 से 1627 ईस्वी तक। अगला है, कौन सा रोग प्रोटीन की कमी के कारण होता है? प्रो-, आंसर होगा इसका क्वासीयोरकर, यानी क्वासीयोरकर नामक जो रोग है ये प्रोटीन की कमी से होता है। महात्मा गांधी के मार्गदर्शन में बारदौली सत्याग्रह में किसानों के आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? आंसर होगा इसका सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला प्रश्न है Current Affairs से, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय और अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद की तरफ से अटल नवाचार रैंकिंग यानी अटल इनोवेशन रैंकिंग 2021 को जारी किया गया है। तो इसमें किस संस्थान ने लगातार तीसरी बार पहला स्थान हासिल किया है?
आंसर होगा इसका आईआईटी मद्रास। तो दोस्तों, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय और अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने हाल ही में अटल इनोवेशन इंडेक्स को या रैंकिंग को जारी किया है। तो इसमें फ़र्स्ट स्थान किसका आया है? आईआईटी मद्रास का। दूसरा स्थान आया है आईआईटी बॉम्बे का और तीसरा स्थान रहा है आईआईटी दिल्ली का। दोस्तों, नवाचार और इंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने वाली इस रैंकिंग में टॉप टेन केंद्रीय संस्थानों में से सात आईआईटी और आईआईएससी शामिल हैं। चलिए, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की बात आई है तो शिक्षा मंत्री कौन है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे। अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान से सुनिएगा। भारत और किस देश की सरकार ने हाल ही में सभी पात्र यात्रियों को दोनों देशों के बीच यात्रा करने की अनुमति देने के लिए एक एयर बबल समझौते को अंतिम रूप दिया है? दोस्तों, आगे समझेंगे कि यह एयर बबल क्या है। तो किस देश के साथ समझौता किया है भारत ने, तो वो किया है सऊदी अरब के साथ। दोस्तों, भारत सरकार और सऊदी अरब की गवर्नमेंट ने सभी पात्र यात्रियों को दोनों देशों के बीच यात्रा करने की अनुमति के लिए एक एयर बबल समझौते को अंतिम रूप दिया है। और दोस्तों, यह जो एयर बबल समझौता है, इसके तहत 1 जनवरी 2022 से उड़ानों को अनुमति दे दी जाएगी। यानी भारत के जो यात्री हैं ये सऊदी अरब जा सकते हैं और सऊदी अरब के जो यात्री हैं वो भारत आ सकते हैं। जो एयर बबल समझौता होता है ये दो देशों के बीच अस्थायी समझौता होता है। दोस्तों, इस समझौते में सभी यात्राएँ की जाती हैं एक दूसरे देश में और इसमें अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें हैं और वो अगर निलंबित होती हैं तो यह एयर बबल समझौता किया जाता है। दोस्तों, इसको ध्यान से समझिएगा कि अगर नियमित अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें निलंबित होती हैं, जो कि नहीं चल रही होती हैं, तो ऐसी स्थिति में दोनों देशों के बीच एयर बबल समझौता होता है, जिसमें कुछ यात्री सऊदी अरब जा सकते हैं और सऊदी अरब के यात्री भारत आ सकते हैं। ऐसा दूसरे देश के साथ भी कर सकता है भारत। दोस्तों, क्या है एयर बबल, इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों, यह एक टर्म है जो कि कोरोना के दौरान ही गढ़ा गया है, यानी बनाया गया है और अब यह चलन में आ गया है। इसे ट्रैवल बबल के नाम से भी जाना जाता है, जो केवल इंटरनेशनल उड़ानों के लिए इस्तेमाल होने वाला एक शब्द होता है। दोस्तों, इसके तहत दो देश आपस में कुछ प्रतिबंधों और सख्ती के साथ नियमों को मानते हुए आवाजाही शुरू करते हैं। जैसे मान लिया दोस्तों कि भारत और सऊदी अरब के बीच एयर बबल समझौता हुआ है हाल ही में, तो अब इसमें क्या होगा कि कुछ प्रतिबंध लगाए जाएँगे, कुछ सख्ती के साथ नियम बनाए जाएँगे, जिसमें यह कहा जाएगा कि जो यात्री होंगे भारत के वो सऊदी अरब जा सकते हैं कुछ प्रतिबंधों के साथ और सऊदी अरब के यात्री भारत आ सकते हैं। तो यह जो समझौता होता है, जो एग्रीमेंट होता है, यह कहलाता है एयर बबल।
चलिए अब दोस्तों हम जितना भी हमने Current Affairs आज डिस्कस किया है उसका हम रिवीजन कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन डिस्कस किया था, भारतीय मूल के नारेंद्रन जोडी कोलप्पन को किस देश की सर्वोच्च न्यायिक पीठ संवैधानिक न्यायालय में नियुक्त किया गया है? आंसर होगा इसका दक्षिण अफ्रीका। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में विवादित कानून आपसा को अगले छह महीने यानी जून 2022 तक बढ़ाने का प्रस्ताव रखा गया है या कर दिया गया है? तो आंसर है इसका नागालैंड। हाल ही में बॉलीवुड की किस फिल्म निर्माता का निधन हो गया है? आंसर होगा इसका विजय गलानी। और किस बॉलीवुड अभिनेत्री को people for the ethical treatment of animals India की 2021 पर्सन ऑफ the year का अवार्ड दिया गया है? आंसर होगा आलिया भट्ट। उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम क्या कर दिया है? तो वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, आईआईटी नवाचार रैंकिंग 2021 में किस संस्थान ने लगातार तीसरी बार पहला स्थान हासिल किया है? आंसर होगा इसका आईआईटी मद्रास। और दोस्तों हाल ही में भारत और किस देश ने एयर बबल समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं या उसको अंतिम रूप दिया है? तो आंसर होगा इसका सऊदी अरब। दोस्तों अब वो क्वेश्चन है आपके सामने जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नया नाम क्या है? नागालैंड के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? साउथ अफ्रीका के वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? और नागालैंड की राजकीय भाषा क्या है? तो इन सभी प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। कल के सही आंसर दिए हैं महेंद्र सिंह, तान्या साक, आशीष परमार और कविता ने। तो दोस्तों आप भी आंसर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। दोस्तों कुछ और महत्वपूर्ण बातें हैं तो उनको भी आप ध्यान से सुन लीजिएगा। खबरी ऐप पर आप Studykar को फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा आप मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का Audio Course फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आप एक कोड यूज करिएगा और वो कोड है STUDYKAR01। क्या है कोड? STUDYKAR01। जैसे ही आप ये कोड यूज करेंगे आप उस कोर्स को फ्री में ज्वाइन कर लेंगे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है, तो वहां से भी आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह। दोस्तों आप राजा गुप्ता को अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको उनकी स्पेशल क्लासेस मिल जाएंगी, लाइव क्लासेस मिल जाएंगी। इसके अलावा दिसंबर माह में जो बैच स्टार्ट हुए हैं, अगर आप उनको ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक कोड यूज करिएगा राजा नंबर वन, और अनअकैडमी पर किसी भी फ्री क्लास के लिए भी आप कोड यूज करिएगा राजा नंबर वन। दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक शेयर जरूर करिएगा और इसके अलावा Studykar को फॉलो कर लीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन जरूर दबा लीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन हर समय मिलती रहेगी। और दोस्तों हमें फेसबुक, ट्विटर, Instagram, व्हाट्सएप इन सभी social media प्लेटफॉर्म पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको समय-समय पर नोटिफिकेशन मिलेंगे। इसके अलावा और भी ज्ञानवर्धक चीजें मिलेंगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।